तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं U P P C L T G two के एग्ज़ाम के जनरल हिंदी सब्जेक्ट के लिए एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक का वीडियो लाई हूँ, वो है वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो इसमें मैंने कुछ इम्पॉर्टेंट वाक्यांश के लिए एक शब्द कवर किए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पहला आपका वाक्यांश क्या है, देखिए, आदेश की अवहेलना। आदेश की अवहेलना करने को क्या बोला जाता है? अवज्ञा। जो बिना वेतन के कार्य करता हो उसे बोलते हैं अवैतनिक। जो व्यक्ति विदेश में रहता हो उसे बोलते हैं अप्रवासी। जो सहनशील न हो असहिष्णु। सहिष्णु मतलब होता है सहनशील और असहिष्णु मतलब जो सहनशील न हो, जिसका कभी अंत न हो। तो ये आपको समझ में आ रहा है कि जिसका कभी अंत न हो वो क्या होगा? अनंत। जिसका दमन न किया जा सके अदम्य। जिसका स्पर्श करना वर्जित हो अस्पर्श्य। जिसका विश्वास न किया जा सके अविश्वस्त। मतलब जिसका विश्वास किया जा सके उसके लिए होता है विश्वस्त, और जिसका विश्वास न किया जा सके तो उसका होता है अविश्वस्त। आप देखिए जहाँ भी न आ रहा है उसमें आ शब्द लगा हुआ है, ठीक है। जो कभी नष्ट न होने वाला हो अनश्वर। तो मतलब कि अगर आप आ आप हटा देंगे शब्द से तो फिर वो पॉजिटिव सेंस में हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसमें देखिए, जो कभी मरता ना हो अमर, मतलब मरता हो तो अमर हो जाएगा, और जो कभी ना मरता हो तो अमर हो गया। जो सुना हुआ ना हो अश्रव्य। तो इसमें आपको दोनों चीज़ समझ में आनी चाहिए कि इसमें से इसी सेंटेंस में से अगर आप ना हटा देते हो जस जो सुना हुआ हो तो उसमें से शब्द में से आ हट जाता है, ठीक है। जिसको भेदा ना जा सके अभेद्य। जिसको साधा ना जा सके असाध्य। जिसकी तुलना ना हो सके अतुलनीय। जिसके आदि या प्रारंभ का पता ना हो, जिसके प्रारंभ का पता ना हो उसे क्या बोलेंगे? अनादि। जिसकी कोई उपमा ना हो अनुपम। जिसका वर्णन ना हो सके अवर्णनीय। जिसका खंडन न किया जा सके अखंडनीय। जिसे जाना न जा सके अज्ञेय। मतलब ज्ञेय क्या होता है? जिसको आप जान सकते हो, जानने योग्य, और जिसको जाना ना जा सके वो हो जाएगा अज्ञेय। जो बहुत गहरा हो, तो गहरा का होता है गाध, तो जो बहुत गहरा हो उसका होता है अगाध, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कौन सा है? जिसको काटा ना जा सके अकाट्य, ठीक है। जिसको त्यागा ना जा सके अत्याज्य। जिसका निवारण ना किया जा सके मतलब जिसे करना आवश्यक हो अनिवार्य। जिसका विरोध ना हुआ हो या विरोध हो ना सके तो उसको बोलेंगे अविरोधी या फिर अनिरुद्ध। अनुकरण करने योग्य अनुकरणीय। जो कभी न आया हो अनागत। जिसकी अपेक्षा हो मतलब जिसकी अपेक्षा हो उसे बोलेंगे अपेक्षित।
जो मापा न जा सके, अपरिमेय। तो जो मापा जा सके वो होगा आपका परिमेय, जो मापा ना जा सके वो हो जाएगा आपका अपरिमेय। एक बात और बता देती हूँ मैं आपको कि जो मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कर रही हूँ कंप्यूटर का, वो प्रैक्टिस सेट आज भी आपका आएगा एज it is. पहले मैंने आपको ये हिंदी का वीडियो प्रोवाइड किया है because मैं हिंदी और इंग्लिश के भी कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको प्रोवाइड करूँगी, ऐसे स्टूडेंट की डिमांड्स है तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ये वीडियो भी प्रोवाइड करूँगी और साथ में दिन का एक प्रैक्टिस सेट तो आएगा ही, कोशिश करूँगी कि दूसरा भी आ जाए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जो कम जानता हो, अल्पज्ञ। अज्ञ माने होता है जानता हो, और जो कम जानता हो उसमें अल्प लगा दिया गया है कम के लिए, तो अल्पज्ञ हो गया क्योंकि कम को बोलते हैं अल्प। ठीक है, नेक्स्ट है जिसका विभाजन न किया जा सके तो उसे बोलेंगे अविभाज्य या फिर अभाज्य। जिसका विभाजन न किया गया हो, अविभक्त। ठीक है, जिसकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हो, अजान बाहु। जो मृत्यु के समीप हो, आसन्न मृत्यु। ठीक है, आसन्न मतलब समीप होता है और मृत्यु के समीप हो तो आसन्न मृत्यु। जो अपने ऊपर निर्भर हो, आत्मनिर्भर या फिर स्वावलंबी। व्यर्थ का प्रदर्शन करना, तो व्यर्थ के प्रदर्शन करने को बोलते हैं आडंबर। पूरे जीवन तक मतलब पूरे जीवन काल तक को बोलेंगे आजीवन। अपनी हत्या स्वयं करना, आत्महत्या। क्या होगा? अपनी हत्या स्वयं करने को बोलेंगे आत्महत्या। ठीक है, और हिंदी में मैं आपको पर्यायवाची का बता दिया है मैंने, वाक्यांश बताऊंगी, विलोम बताऊंगी, तो इस तरह के वीडियोस और भी आएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका ईश्वर में विश्वास रखने वाला, तो आस्तिक बोलते हैं। विदेश में, विदेश से देश में माल मंगाना, तो विदेश से देश में माल मंगाने को बोलते हैं आयात करना या फिर आयात। जिसका संबंध आत्मा से हो, आध्यात्मिक। जिसकी कोई आशा न की गई हो, आशातीत। जिसकी कोई आशा न की गई हो उसको बोलेंगे आशातीत। कर्म में तत्पर रहने वाला, कर्मठ। किए गए उपकार को मानने वाला, कृतज्ञ। अगर यही बोला गया कि किए गए उपकार को न मानने वाला तो हो जाएगा अकृतज्ञ। जनता द्वारा चलाया जाने वाला तंत्र, बहुत इजी है, जनतंत्र हो गया। जिसमें दया भावना हो, दयालु, और जिसमें दया भावना ना हो तो वो हो जाएगा आपका अदयालु। चलिए नेक्स्ट है जिसका आचरण बुरा हो, दुराचारी। जिसका आचरण बुरा हो वो हो जाएगा दुराचारी। और अगर हम बोलेंगे जिसका आचरण अच्छा हो तो वो क्या हो जाएगा? सदाचारी, क्योंकि आचारी तो आपका आचरण को निकाल रहा है और सदाचारी हो जाएगा इसका आचरण अच्छा हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या है, जो नष्ट होने वाला हो, नस्वर या फिर नासवान। और बोला जाएगा कि अगर जो नष्ट होने वाला ना हो तो वो क्या हो जाएगा? अनस्वर।
रात में विचरण करने वाला निशाचर। अब आप निशा बोलते हो रात का पर्यायवाची है, और चर मतलब चरण करना, विचरण करना, चल, तो वो हो जाएगा आपका निशाचर, जो रात में विचरण करने वाला हो। जो यह मानता हो कि संसार में कुछ भी अच्छा होने की आशा नहीं है, मतलब जो हमेशा नेगेटिव सोचता हो उसको क्या बोलेंगे? निराशावादी। जो लज्जा से रहित हो, निर्लज्ज, ठीक है, जिसको भय ना हो, निर्भय, जिसको भय ना हो वो हो जाएगा निर्भय। केवल दूध पर निर्भर रहने वाला, जिसका आहार केवल दूध हो तो उसको क्या बोलेंगे? पयोहारी। तो आप पयोहारी शब्द को दो भागों में बांटते हो तो पय मतलब होता है दूध और आहार मतलब होता है भोजन। तो पय और दूध और आहार को आप मिला देते हो तो आपने संधि विच्छेद पढ़ा होगा, तो ये पयो बन जाता है पयोहारी। तो आपका हो जाएगा केवल दूध पर निर्भर रहने वाला पयोहारी, जो मापा जा सके अपरिमेय, जिसके आर पार देखा जा सके वो क्या होगा? पारदर्शी। चलिए नेक्स्ट है बहुत विषयों का जानकार। जिसको बहुत विषयों का ज्ञान हो उसको बोलेंगे बहुज्ञ। अज्ञ मतलब होता है जानने वाला और बहुत के लिए बहु लगा दिया गया है तो बन गया है बहुज्ञ। अनेक भाषाओं को जानने वाला बहुभाषाविद। इसमें भी देखिए विद मतलब होता है जानकार और बहुभाषा मतलब अनेक भाषाएं, तो शब्द बन गया आपका बहुभाषाविद। भाग्य पर भरोसा रखने वाला भाग्यवादी। तो आप ये भी समझ सकते हो कि आपको अगर नहीं भी आ रहा है तो आप खुद भी बना सकते हो कि हाँ ऐसा शब्द हो सकता है। किसी चीज के मर्म का ज्ञाता मर्मज्ञ। अज्ञ मतलब होता है जानना और मर्म को जानने वाला तो बन गया मर्मज्ञ। जो असत्य बोलता हो मिथ्यावादी। मिथ्या मतलब होता है झूठ और वादी मतलब बोलना वाला, तो फिर हो गया है मिथ्यावादी। कम खर्च करने वाला मितव्ययी। जिसने मृत्यु को जीत लिया हो मृत्युंजय। घूम घूम कर जीवन बिताने वाला यायावर। किसी विषय का विशेष ज्ञान रखने वाला विशेषज्ञ। अब आगे मतलब होता है जानने वाला और विशेष हो गया तो विशेषज्ञ हो गया। चलिए नेक्स्ट है जो कहा ना जा सके अकथनीय। ठीक है, जो अगर कहा जा सके बोला जाएगा तो बोलोगे कथनीय, कहा ना जा सके तो अकथनीय। जिसे क्षमा ना किया जा सके अक्षम्य। जिस स्थान पर कोई न जा सके अगम्य। तो अगर इसी को पॉजिटिव पूछेंगे तो फिर गम्य हो जाएगा, स्थान पर ना जा सके तो अगम्य हो गया। जो कभी बूढ़ा ना हो अजर। जिसका कोई शत्रु ना हो अजात शत्रु। जो जीता ना जा सके अजेय। ठीक है, जीता जा सके तो हो जाएगा जेय और जो जीता ना जा सके तो वो हो गया अजेय। जो दिखाई ना पड़े अदृश्य और जो दिखाई पड़े वो क्या हो जाएगा आपका दृश्य। जिसके समान कोई ना हो अद्वितीय। अद्वितीय बोलते हैं मतलब जिसके समान कोई दूसरा ना हो। ठीक है, तो वो हो जाएगा आपका अद्वितीय।
इस वीडियो में मैंने आपको काफ़ी सारे वाक्यांश कवर किए हैं और ये सारे ही इम्पॉर्टेंट हैं, रिपीटेडली पूछे गए हैं और अलग अलग जगह से कलेक्शन करके मैंने ये प्रिपेयर किया है। तो आपने कुछ ऐसे सुने भी होंगे और इनको समझना भी ईजी है, आप ये देख सकते हो। ठीक है, तो इस तरह के वाक्यांश तो आप एक बार सुन लोगे उसमें ही आपको समझ में आ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, दोपहर के बाद का समय, इसको क्या बोलते हैं? अपराह्न। जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो उसको बोलेंगे अपवाद। जो पहले कभी ना हुआ हो तो वो क्या होगा? अभूतपूर्व। जिसकी गिनती ना हो सके उसको बोलेंगे अगणनीय या फिर अगणित। जो पहले पढ़ा हुआ ना हो वो हो जाएगा अपठित। जो पढ़ा हुआ हो वो हो जाएगा पठित और जो पहले पढ़ा हुआ ना हो वो होगा अपठित। जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो तो बोलेंगे अतिथि। जिसके बारे में कोई निश्चय ना हो अनिश्चित, और जिसके बारे में निश्चित होता है वो होगा निश्चित। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या है, अत्यधिक बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात। ये भी बहुत पूछा जाता है आपका, अत्यधिक बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात को बोलते हैं अतिशयोक्ति। ठीक है, तो ये हो गए आपके अतिशयोक्ति के बारे में। चलिए नेक्स्ट पेज पे मूव करते हैं। नेक्स्ट है आपका सबसे आगे रहने वाला अग्रणी। जो पहले जन्मा हो अग्रज, जो बाद में जन्मा हो अनुज। छोटे को बोलते हैं अनुज और अपने से बड़े को बोलते हैं अग्रज और अपने से छोटे को बोलते हैं अनुज। जो इंद्रियों द्वारा न जाना जा सके अगोचर। जिसका पता ना हो अज्ञात। आगे आने वाला आगामी, आगामी सॉरी। जो छूने योग्य ना हो अछूत। जो छुआ न गया हो अछूता। जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके अच्युत। ये आपने बहुत कम ही सुना होगा, पर इसको भी आप एक बार फिर से मैं रिवाइज कर देती हूँ। ठीक है, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके अच्युत। जो अपनी बातें बात से टले नहीं उसे बोलेंगे अटल। तो चलिए, ये इम्पोर्टेंट आपका वीडियो था, इसको एक बार ज़रूर आप पूरा देखिएगा और ऐसे ही वीडियोज़ मैं लाती रहूँगी। Thanks for watching my video.